हेलो गाइस, आप देख रहे हैं A2ZITSERVICES और आज हम बात करने जा रहे हैं View Tab के बारे में, जो कि हमारा नाइन्थ लेक्चर है in this Microsoft Excel series. Okay, so without wasting time चलिए देखते हैं कि View Tab में हमारे पास क्या-क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले जब हम View Tab पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाता है नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब क्या है कि देखिए, व्यू का मतलब क्या होता है, वर्ड में हम देख चुके हैं ये, वहाँ पे भी हमारे पास जो टैब्स थे वो सिमिलर होते हैं, View Tab वगैरह, review tab and all, home, insert etcetera. तो ये टैब्स हर प्रोडक्ट में सेम रहते हैं, जैसे कि हम पहले भी इसके बारे में बात कर चुके हैं। ठीक है, तो व्यू का मतलब क्या होता है, जब भी हम व्यू के बारे में बात करते हैं, व्यू का मतलब होता है सिंपली आप कैसे इसको देखना पसंद करेंगे, इस पेज को, अपने डॉक्यूमेंट को या अपने स्प्रेडशीट को। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट फीचर्स, यहाँ पे आपको डिफरेंट टूल्स मिलेंगे, थोड़े से डिफरेंट फ्रॉम वर्ड, वो हम एक्सप्लोर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले View Tab पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे नॉर्मल जो है सिलेक्टेड है। नॉर्मल का मतलब क्या है कि जब आप इसको डाउन करेंगे तो आपका कहीं पे भी प्रे, पे, जो ब्रेक है वो नहीं दिखेगा, सिंपली आपका जो एक्सेल शीट है वो आपको डिस्प्ले हो जाएगा। कंट्रोल प्लस डाउन एरो की अगर मैं प्रेस करूँगा तो लास्ट जो सेल है वो आपको दिखेगी, सीधे आपको शीट दिख रहे हैं। ठीक है, कंट्रोल अप, यहाँ पे हम जा रहे हैं। जब आप पेज ब्रेक प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो ये आपको ब्रेक्स दिखाएगा कि आपका पेज कहाँ पे ब्रेक हो रहा है, मीन्स आपका जो पेज है वो कैसे प्रिंट होगा, कितना डेटा उसमें आएगा जब आप प्रिंट उसका निकालेंगे। तो यहाँ पे मैं जब क्लिक करता हूँ तो देखिए दिस इज़ पेज वन, ये आपको हाईलाइट है ना ब्लू कलर से यहाँ पे ये वाला portion, this is page one, this is page three, this is page five, okay, and page two कहाँ पे आपका ये वाला, page one, page two, page three, page four, page five and page six. ठीक है, डिफरेंट पेजेस पे ये आपका प्रिंट आउट निकाले, ये निकलेगा। ठीक है, तो ये सिंपली आपका प्रिंट प्रीव्यू मीन्स ये पेज ब्रेक प्रीव्यू का मतलब है। यहाँ पे जब आप नॉर्मल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डॉटेड दिखेगा, वैसे भी आपको विजिबल होगा। यहाँ पे ये डॉटेड लाइन है, ये क्या शो करता है कि यहाँ पे पेज ब्रेक हो रहा है, मीन्स इसके बाहर का जो डेटा है वो आपका प्रिंट पेज पे नहीं आएगा अगर आप प्रिंट आउट निकालते हैं इसका। तो कैसे हम वो, अगर पर्टिकुलरली आपका बहुत सारा डेटा है और एक ही पेज में आप लाना चाहते हैं, वो कैसे निकालते हैं, वो हम पेज लेआउट टैब में देख चुके हैं कि प्रिंट एरिया कैसे सेट करते हैं, कैसे हम डेटा को मैनेज कर सकते हैं। पेज लेआउट में हम वो सब देख चुके हैं, उसके लिए आपका वो लेक्चर ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम View Tab में है, पेज ब्रेक प्रीव्यू का मतलब आपको समझ आ गया। अब है पेज लेआउट। पेज लेआउट का मतलब क्या है, कि जब भी आप प्रिंट इसका निकालेंगे प्रिंटेड डॉक्यूमेंट आपका वो कैसा लगेगा, उसकी शेप कैसी होगी, उस इंक्लूडिंग हेडर एंड फुटर। चलिए देखते हैं इस पर क्लिक करके। क्लिक जब आप करते हैं, देखिए यहाँ पे ऐड हेडर आ, आ रहा है, मीन्स जब भी आप इसका प्रिंट आउट निकालेंगे तो ऐसे आपके पेजेस दिखेंगे। फुटर भी आ रहा है अगर आप इसको मतलब ऐड करेंगे कुछ, अदरवाइज़ खाली आएगा, ठीक है। ये आप directly control plus P G B जब आप नॉर्मल प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, कंट्रोल पी प्रेस करेंगे, यहाँ पे आपका वो पेज ही दिखेगा वैसे ही जैसे वहाँ पे आपको दिखाई दे रहा था। टू खाली है, थ्री में डाटा है, फोर खाली होगा, फाइव में डाटा है एंड ऑल दैट, ठीक है। सिंपली आप यहाँ पे भी ये डिस्प्ले करा सकते हैं। पेज लेआउट यहाँ पे आपको दिख-, दिखेगा, ये इसको ब्रेक करेगा पेजेस में, डिफरेंट पेजेस में, जैसे कि आपका प्रिंट आउट आने वाला होगा, ठीक है। तो this was all about, uh, page layout. Now इसको वापस लाते हैं नॉर्मल में। नॉर्मल के बाद आपका यहाँ पे मिल जाता है custom views. तो custom views क्या होता है, देखिए यहाँ पे custom views, जब आप, अ, बहुत सारा शीट है आपके पास, मतलब बहुत बड़ा शीट है आपके पास, यहाँ पे आप किसी सिलेक्टेड डेटा को आप कस्टमली उसको मार्क करना चाहते हैं एंड उस पर जंप करना चाहते हैं, तो वो कैसे आप करेंगे। यहाँ पे ये एरिया मैंने सिलेक्टेड किया है, यहाँ पे कस्टम व्यू पे क्लिक करूँगा एंड देन ऐड करूँगा। ऐड करने के बाद इसका कुछ नाम रख देते हैं A B C and then I will press okay. तो ये आपका इसमें आ गया। देखिए अब आप कहीं पे भी हो, लाइक मैं कंट्रोल पर डाउन एरो की यहाँ पे हूँ मैं लास्ट में शीट के, तो अब अगर मैं custom views पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे ए बी सी आ रहा है आपको, इस पे मैं show क्लिक, show पे क्लिक करूँगा तो आप डायरेक्टली वहाँ पे जंप, आपका जो डेटा था सिलेक्टेड डेटा जिसको आपने कस्टम व्यू रखा है, custom views में रखा है, वहाँ पे आपका ये डायरेक्टली जंप होगा जब आप show पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो this was all about workbook views. Different views हमने देखा कि पेज ब्रेक प्रीव्यू कैसा है, पेज लेआउट कैसा है, नॉर्मल जनरली नॉर्मल ही रखा जाता है, ठीक है। And now we have this show. Show का मतलब क्या होता है कि कैसे आप क्या क्या चीज़ें आप इस, जो आपका सामने स्प्रेडशीट है या workbook है, इसमें क्या क्या चीज़ें आप show कराना चाहते हैं। लाइक यहाँ पे आपको फार्मूला बार पे टिक है, मीन्स आपका फार्मूला बार यहाँ पे दिख रहा है ना, दिख रहा है। यहाँ पे आपकी जब वो फार्मूला लगी है, देखिए यहाँ पे एलिजिबल नॉट एलिजिबल आपको फार्मूला यहाँ पर यहाँ पे लगा है, लेकिन यहाँ पे आपको फार्मूला दिख रही है। अगर आप इस फार्मूला बार को नहीं देखना चाहते तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, ये आपका show नहीं होगा, ठीक है। इसी तरीके से हेडिंग्स क्या होती है, हेडिंग्स होती है ये A B C D and so on, and यहाँ से वन टू थ्री। अगर आप इसको भी डिसेबल करना चाहते हैं, ये भी show नहीं कराना चाहते, तो यहाँ पे इसको डिसलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। तो इसको मैं सिलेक्ट फिर से कर देता हूँ, इसको भी सिलेक्ट फिर से कर देता हूँ। Now we have this grid lines. Grid lines क्या होती है, देखिए आपका पेज यहाँ से दिख रहा है आपको, ये वाला पोर्शन, या down control plus down arrow की फिर से ये देखिए आपकी ग्रिड लाइन्स है। अब इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ ये आपकी मिट जाएगी। ये जो डॉटेड है ये हमने पेज ब्रेक प्रीव्यू पे क्लिक किया था, इसलिए ये डॉटेड लाइन आ रही है आपकी। ये बता रहा है कि आपका जो प्रिंट आउट वाला पेज है वो कहाँ पे एंड होता है, ठीक है। प्रिंट पेज जो है, सेल्स आपकी नहीं दिखेंगी, आपकी ग्रिड लाइनें यहाँ पे नहीं दिख रही, लेकिन ग्रिड लाइन स्प्रेडशीट में ज़रूरी है, बहुत यूज़फुल होती है, तो इसलिए हम इसको सिलेक्ट करके रखेंगे। कई बार आप चाहेंगे कि ये नहीं आनी चाहिए तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा ग्रिड लाइन पे। अब ये रूलर डिसेबल है, क्यों डिसेबल है इसको देखने के लिए आपने पेज, पेज ब्रेक प्रीव्यू पे क्लिक करना है, सॉरी पेज लेआउट पे क्लिक करना है, एंड यहाँ पे आपको ये स्केल दिख रहा होगा। देखिए किसी भी कॉलम को आप सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे एक्सपीरियंस इन ईयर्स पे क्लिक कर देता हूँ, ये आपकी विड्थ बताता है कि डी का यहाँ सेवन से अलेवन सेंटीमीटर मीन स्केल आपकी दिखती है, और यहाँ से भी रो से भी आपकी एक स्केल है, ठीक है, कॉलम से भी और रो से भी। इसको अगर आप हाइड कराना चाहते हैं, ये स्केल आप यहाँ पे पेज लेआउट में नहीं देखना चाहते तो यहाँ पे पेज रूलर पे क्लिक कीजिएगा, ये आपका नहीं दिखेगा, ठीक है। सो इसको डिसेबल कर देते हैं, इसको नॉर्मल में रख देते हैं, तो ये खुद ही डिसेबल हो गया यहाँ पे, ठीक है। So this was all about show tab, this show group in view tab. Now इसके बाद, इसके बाद आपका यहाँ पे zoom आ रहा है, ठीक है। zoom का क्या मतलब होता है, देखिए आप नॉर्मली इमेज को zoom कर देते हैं, किसी बहुत सारी स्क्रीन्स को आप zoom कर देते हैं। यहाँ पे जो zoom का ऑप्शन आपको मिल जाता है वो नीचे यहाँ पे होता है नॉर्मली, जो आप कर्सर देख सकते हैं यहाँ पे। इसको अगर आप zoom करना चाहेंगे तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, दस दस परसेंट इंक्रीज़ हो जाएगा, और नॉर्मल जो होता है आपका वो हंड्रेड परसेंट होता है, यहाँ पे डिक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। वही चीज़ आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। अगर आप zoom करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, कितने परसेंट आप zoom करना चाहते हैं वो यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट मीन्स ये zoom आउट हो जाएगा, नॉर्मल से भी छोटा बैक हो जाएगा। देखिए यहाँ पे इसी तरीके से कोई भी आप इनमें से चूज़ कर सकते हैं, two hundred percent means increase हो जाएगा, बहुत ज़्यादा zoom आपका सामने आ जाएगा। और अगर आप नॉर्मल रखना चाहते हैं, नॉर्मली आप इस पर हंड्रेड परसेंट पे क्लिक कीजिए तो ये नॉर्मल जो आपका व्यू होता है वो आपके सामने आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शंस वही वाले मिलते हैं जो आपको यहाँ पे भी मिल सकते हैं, ठीक है। नाउ तीसरा जो ऑप्शन है zoom में वो है zoom, zoom to selection. Zoom to selection का क्या मतलब है, देखिए यहाँ पे आप चाहते हैं कि ये वाला डेटा जो पोर्शन है मेरा इतना ही zoom, इतना ही डिस्प्ले हो जाए यहाँ पे, तो आप यहाँ पे zoom टू सिलेक्शन क्लिक करेंगे, जितना आपका सिलेक्टेड डेटा था वो आपका पूरे डिस उतना ये खुद ही उसका जो नंबर है 153% ये zoom होके आएगा आपके स्क्रीन पे, ठीक है। So that is zoom to selection. Name suggests everything, name से ही पता चलता है आपको कि क्या इसका मतलब एक्चुअल में है। नॉर्मल करना चाहेंगे फिर से हंड्रेड परसेंट पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। So this was all about zoom group within this view tab, and now we have this window.
देखिए विंडो का क्या मतलब होता है? विंडो हम देख चुके हैं वर्ड में, वहाँ पे भी हमने ये काम किया था कि विंडोज़ का क्या, विंडो का क्या मतलब होता है एंड ऑल दैट, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको विंडो दिखाने के लिए जनरली न्यू विंडो पे क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पे उससे पहले क्लिक करने से पहले आप ध्यान से यहाँ पे जहाँ पे मैं एरो से दिखा रहा हूँ book one dot X L S X, ठीक है, excel शीट है ना, तो इसका ये एक्सटेंशन है ये, तो बुक वन नाम है इसका। देखिए जब मैं न्यू विंडो पे क्लिक करूँगा, book one X L S colon means ratio two, means ये दूसरा विंडो है इसी पे, इसी नाम का, जो इस ये नाम है फाइल का, इसी का दूसरा ये मतलब विंडो है, ठीक है। इसी तरीके से आप फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे न्यू विंडो, तो तीसरा यहाँ पे कोलन थ्री आ गया, ठीक है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं तीन विंडोज़ आपके ओपन हो गए सेम excel शीट के। क्लियर है यहाँ तक? ओके, नाउ हाँ, इनमें से मैं एक को क्लोज कर देता हूँ, दो ही रखना चाहूँगा मैं, ठीक है। यहाँ पे वापस आऊँगा, यहाँ पे अब आपको अरेंज ऑल का आ रहा है। अरेंज ऑल का मतलब क्या होता है कि कैसे आप अरेंज करना चाहते हैं, आप दोनों को साथ में देखना चाहते हैं, जो दोनों में चेंजेस करना चाहते हैं एंड ऑल दैट। यहाँ पे अरेंज ऑल पे क्लिक करेंगे। टाइटलर का मतलब आपके टुकड़ों टुकड़ों में आएगा, बहुत सारे विंडोज़ अगर है तो यहाँ पे एक आता है, यहाँ पे नीचे दो तीन चार, यहाँ पे दो ही है तो डायरेक्टली आपका ये साइड बाय साइड आ गया, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अरेंज ऑल पे क्लिक करेंगे एंड हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल भी आ जाएगा। इसी तरीके से वर्टिकल, डिफ़ॉल्ट वर्टिकल ही आया था पहले। इसी तरीके से arrange all and vertical, vertical भी वर्टिकल पहले डिफ़ॉल्ट आया था, ठीक है। इसके बाद हमने क्या देखना है, freeze panes. Freeze panes को समझने के लिए आप ये हम ये भी हम वर्ड में कवर कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं बता दूंगा freeze panes का मतलब क्या होता है। देखिए यहाँ पे ये कॉलम है या सॉरी रो है, आईडी नेम क्वालिफिकेशन एंड यहाँ से ये आईडीज़ या नेम है, ठीक है, आईडीज़ है। आप यहाँ पे हैं अभी इस सेल में, या आप साइड में चले गए इधर, यहाँ पे कुछ डेटा पड़ा है। देखिए आईडी वाला जो कॉलम था वो हट गया है, ये गायब हो गया। इसी तरीके से आप यहाँ से नीचे जाइएगा, नीचे जब आप जा रहे हैं तो नेम आपका ये आप देखना चाहते हैं, ये जो टू लिखा है यहाँ पे ये क्या था, ये एक्सपीरियंस थी, एज थी, क्या था ये? तो चूँकि आपका कॉलम यहाँ पे नहीं दिख रहा है, एक्सपीरियंस है ये, आपको ऊपर जाना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा कि ये क्या है, या आपको इसकी हेडिंग नहीं पता एलिजिबल, इसकी हेडिंग क्या थी, तो आपको ऊपर जाके देखना पड़ेगा कि इसकी हेडिंग क्या थी, ठीक है। तो इससे के, इसके लिए क्या ऑप्शन है हमारे पास, freeze panes का। freeze panes का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे इसको मैं सेल को सिलेक्ट करूँगा, freeze panes पे क्लिक करूँगा, freeze panes and now you can see see I will go down here, आपका जो कॉलम है टॉप कॉलम जिसको आपने फ्रीज किया वो आपका यहीं पे रहेगा। आपको जहाँ पे भी आप जितना भी नीचे आप शीट में चले जाएंगे आपको ये पता चल जाएगा कि ये कॉलम जो है एक्सपीरियंस है, ये कॉलम जो है एलिजिबल है एंड ऑल दैट, ठीक है। इसी तरीके से आपने freeze panes किया, मीन्स आपका पहला कॉलम जो है वो भी फ्रीज हो जाएगा। देखिए आप लेफ्ट साइड जाइए, आप जो राइट साइड जाइए, तो आपका जो आईडी वाला कॉलम है वो भी फ्रीज होके रहेगा, कि आपको पता चल जाएगा कि ये जो है इसका आईडी है एट इस सेल में एंड इसका है टू एंड ऑल दैट, ठीक है। तो ये था freeze panes. इसी का आपको दूसरे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। डायरेक्टली आप या इसको डिसलेक्ट करना चाहते हो, अनफ्रीज करना चाहते हैं तो अनफ्रीज कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपका कॉलम फ्रीज ना हो जाए और सिर्फ रो फ्रीज हो जाए तो फ्रीज टॉप रो करेंगे आप। अगर आप चाहते हैं रो ना फ्रीज हो, सिर्फ कॉलम आपका फ्रीज हो जाए तो फ्रीज फर्स्ट कॉलम आप करेंगे, ठीक है। इजी है, पहले भी कर चुके हैं वर्ड में। तो यहाँ पे अब जो नेक्स्ट ऑप्शन है दैट इज़ स्प्लिट। स्प्लिट का क्या होता है, देखिए यहाँ जहाँ पे भी आपका सेल जो सिलेक्टेड होगी आप स्प्लिट पे क्लिक करेंगे, फोर क्वाड्रेंट्स में ये उसको शीट को स्प्लिट करेगा। ये ये देखिए यहाँ पे कलर ही इसका कुछ ऐसा है, आपको नहीं दिखेगा, लेकिन चार हिस्सों में इसने उसको स्प्लिट किया। देखिए आप नीचे जाएंगे, ये अलग पोर्शन है। ये देखिए जैसे आपने विंडोज़ विंडो पे क्लिक किया था ना, न्यू विंडो, तो अलग अलग विंडोज़ आपकी क्रिएट होते हैं। ये विद इन दिस आपको दो स्क्रॉल बार मिलेंगे यहाँ पे, देखिए दो पोर्शंस में ही स्प्लिट हो गया, ठीक है। और यहाँ से भी आपको दो पोर्शंस मिलेंगे, this is one portion and this is another portion, ठीक है। तो इसको स्प्लिट पे मैं डिसलेक्ट करूँगा फिर से और ये आपका नॉर्मल व्यू आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? Now we have hide. Hide किस लिए यूज़ होता है, देखिए यहाँ पे मेरे पास दो विंडोज़ है, अगर मैं हाइड पे क्लिक करूँगा तो आपका जो एक विंडो है वो क्लोज, वो जो है वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। इसको अनहाइड करना चाहेंगे तो अनहाइड करेंगे एंड यहाँ पे आपका एक जो बुक है, मतलब एक शीट जो है वो हाइड था, उस इस पे आप ओके करेंगे तो वो अनहाइड हो जाएगा। यहाँ पे आपके दो विंडोज़ आपको दिखेंगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? ईजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है View Tab. तो इसके साथ ही जो लास्ट है हमारा, लास्ट नहीं, इसमें जो लास्ट है वो view by side by side. View side by side का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे अब आपके पास दो विंडोज़ है, यहाँ पे आप साइड बाय साइड इसको देखना चाहते हैं, ये इसका सेम वही मतलब है जैसे अरेंज ऑल में हम वर्टिकली देखते देखते हैं, वही इसका भी मतलब है। व्यू साइड बाय साइड पे क्लिक करेंगे आप तो आपका, सॉरी दो बार हो गया, हाँ, व्यू साइड बाय साइड पे क्लिक करेंगे आप, कुछ इसको प्रॉब्लम आ रही है जनरली, यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिए और ये ऐसे साइड बाय साइड आपका आ जाएगा, ठीक है, सिंपली। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए इसको मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, दोनों स्क्रॉल हो रहे हैं, ठीक है, दोनों स्क्रॉल हो रहे हैं। जो आप काम इसमें करेंगे वो वहाँ पे भी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं एफ जी एच कुछ भी लिखूंगा, कुछ भी चेंजेस करूँगा, वो उसमें भी हो जाएंगे, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। नाउ वापस यहाँ पे अगर आपने ये स्क्रॉलिंग बंद रखनी है, मीन्स आप इसमें स्क्रॉल करेंगे दूसरे में नहीं आना चाहिए, तो इसको आप यहाँ पे सिलेक्ट डिसलेक्ट करेंगे ऐसे, ये अभी सिलेक्टेड था ना, reset window position mean normal जो इसका पोजीशन होती है वैसे आ जाएगा, reset window position and all that, ठीक है। इसमें भी आप मैक्सिमाइज में क्लिक करूँगा, ये आपका विंडो पोर्शन जो है कंप्लीट हो गया, ठीक है, इजी है यहाँ तक। Now we have this switch window. Switch windows का क्या मतलब है, दो विंडोज़ है आपके पास, जो अभी आप वन में है, कोलन वन में है, कोलन टू पे जाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका दो दूसरा वाला जो है वो ओपन हो जाएगा। इसी तरीके से पहले पे जाना चाहते हैं, पहला वाला ही है अभी, दूसरे पे जाना चाहते हैं दूसरे, यहाँ पे आप पहले वाले पर जाना चाहते हैं तो पहले वाले पे क्लिक करेंगे, ठीक है। So this is switching between different windows of the same file with the same Excel file.
हो गया ये क्लियर। आपको ये फीचर्स पता होने चाहिए, ठीक है, चाहे आप यूज़ करें या ना करें, कभी कभी इनमें से बहुत सारी चीज़ें हैं वो जो आप रेयरली यूज़ करते हैं, ठीक है। नाउ लास्ट जो है हमारा यहाँ पे Macros, ये आपको जानना ज़रूरी है। Macros के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं वर्ड में, और विद एग्जाम्पल विद डेमो हमने उसके बारे में बात की थी। यहाँ पे भी हम Macros का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे मिल जाता है हमें, ठीक है। Macros के लिए मैं न्यू शीट यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। देखिए अगर आपके पास पुराना वर्जन, वो भी मैं बताते चलूँ यहाँ पे, अगर आपके पास जो है पुराना वर्जन है, ठीक है, प्रीवियस वर्जन है लाइक यू हैव सेवन और टेन, उसमें यहाँ पे शायद Macros आपको ना मिले View Tab में, तो उसके लिए आपको क्या करना है, फाइल टैब में जाके आपने ऑप्शंस में जाना है। ऑप्शंस में जाके आपने एड दिस कस्टमाइज रिबन में जाना है। कस्टमाइज रिबन में जाने के बाद आपका यहाँ पे डेवलपर वाला टैब जो है वो अनटिक होगा, आपको टिक करके इसको ओके कर देना है, ठीक है। तो आप Developer Tab में आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको Macros मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं View Tab में वापस जाऊँगा। हमने क्या करना है, Macros के बारे में जानना है। मैक्रो क्या, क्या होता है कि जो काम आप फ्रिक्वेंटली करते हैं, कुछ काम आप रोज़ आपको करना पड़ता है, ठीक है ना। आप कोई डेटा फिल करते हैं उसके रिगार्डिंग आपका स्ट्र-, उसका स्ट्रक्चर, उसकी फॉर्मेटिंग आप रोज़ आपको चेंज करनी पड़ती है, मीन्स सेम ही रखनी है पर आपको हर चीज़ मैनुअली अलग अलग से अप्लाई करनी पड़ती है, तो वहाँ पर Macros बहुत यूज़फुल होते हैं, ठीक है। This is different from copy paste, और इसका जो शॉर्टकट है वो आल्ट प्लस एफ एट है, ठीक। तो Macros के बारे में जब आप बात करेंगे तो यहाँ पे आपने रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करना है। रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करने के बाद आपका ये नाम मांगेगा, इसका, इसका मैं नाम रख देता हूँ A B C D E F, कुछ भी आप रख सकते हैं, एंड देन प्रेस ओके। तो आपका जो मैक्रो रिकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट हो गई। यहाँ पे आपको स्टॉप रिकॉर्डिंग आ रहा है, ठीक है। अब आप जो भी काम करोगे वो रिकॉर्ड हो रहा है। क्यों रिकॉर्ड हो रहा है, किस लिए रिकॉर्ड हो रहा है, क्या फ़ायदा है इसका, वो हम अभी देखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं रख देता हूँ नेम, मैं कोई डेटा फिल कर रहा हूँ, name, then class, then subject, then ID, then age, कुछ भी। एंड यहाँ पे इसको मैं रख देता हूँ कोई, देखिए फॉन्ट कलर मैं रेड रखना चाहूँगा, बैकग्राउंड कलर दिस, फॉन्ट मैं ये रखना चाहूँगा, बोल्ड रखना चाहूँगा, ठीक है। इतने सारी जो चेंजेस है वो मैंने की है। अब इसके साथ ही मैं यहाँ पे फिल करना चाहता हूँ रिकॉर्ड्स ए बी सी, एंड इसको मैं ड्रैग करूँगा, मतलब आप समझ लीजिए कि इतने कैंडिडेट्स है, क्लास जो है ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ में आप इतने सारे क्लिक करेंगे, एंड यहाँ पे सब्जेक्ट है एस एस कुछ भी, एंड इसको भी आप ड्रैग करेंगे यहाँ तक। Now we have I D, I D is zero one, इसको मैं कंट्रोल क्लिक पे क्लिक करके ड्रैग कर देता हूँ, वन टू थ्री फोर आ गया खुद ही। एज जो है सेवनटीन, एंड इसको भी ड्रैग कर देते हैं। ये आपका डेटा है, ये आपने इस पर चेंजेस की। और भी चेंजेस करते हैं थोड़े से, लाइक इसको बॉर्डर सेट करेंगे, ऑल बॉर्डर्स पे क्लिक करेंगे, तो आपके टेबुलर फॉर्म है। और एक काम करते हैं इसमें, जो इस ये वाला टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके इसका फॉन्ट जो है वो इंक्रीज़ कर देते हैं एंड थोड़ा इटैलिक कर देते हैं। ये चेंजेस मैंने की है। ये सारी चेंजेस जो है आपकी रिकॉर्ड हो गई होंगी। अब देखिए यहाँ पे व्यू जो भी आपने काम किया है यहाँ पे वो रिकॉर्ड हो गई, हो गई होंगी। यहाँ पे मैं स्टॉप करूँगा इसको, स्टॉप रिकॉर्डिंग की मैंने, स्टॉप हो गई। अब आप अगले दिन कंप्यूटर आप ऑफ कीजिए, कुछ भी कीजिए, कॉपी पेस्ट की तरह ये तब तक नहीं रहता जब तक आपने मतलब सिस्टम आपका ऑन है। यहाँ पे मैं ती-, दूसरे दिन तीसरे दिन जब भी आऊँगा यहाँ पे नया शीट ओपन करूँगा या नई workbook जो है ओपन करूँगा और मैं मुझे वही काम फिर से करना है, फॉर्मेटिंग भी सेम रखनी है एंड ऑल दैट, कुछ चेंजेस करनी है, तो मैं वो कंटेंट जो है वापस यहाँ पे ला सकता हूँ। कैसे? Macros में जाके मैं व्यू Macros पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपका उसका नाम आ-, आएगा, उसको रन करेंगे आप तो आपका वही डेटा जो है यहाँ पे वापस आ जाएगा। ठीक है, ये काम है Macros का। Macros के रिलेटेड एक और एग्जांपल मैं देना चाहूँगा यहाँ पे। यहाँ पे आपका ये टेबल है, ठीक है, इस टेबल को मैं यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट करना चाहूँगा। ठीक, अ, सबसे पहले हम रिकॉर्ड करेंगे मैक्रो को, सॉरी रिकॉर्ड मैक्रो, और इस बार मैं रखना चाहूँगा X Y Z P Q R नाम इसका, एंड प्रेस ओके। तो अब आपका रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा इसको नए से रिकॉर्ड, अ, ये सिलेक्ट करके इसको मैं टेबल में फॉर्मेट एज टेबल, कोई टेबल इसमें कन्वर्ट करूँगा एंड प्रेस ओके। हो गया टेबल। नाउ यहाँ पे जाके फॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ कर देता हूँ, इतना 18 रख देते हैं, और ये टाइम इज़ न्यू, ये इटैलिक, और फॉन्ट कलर जो है टेक्स्ट का वो आप रखना चाहेंगे, वो हम रखना चाहेंगे कुछ, कुछ भी रख दो, ये जस्ट टेस्टिंग के लिए है। हाँ, अब आपका ये यहाँ पे इतना सारा हो गया। ठीक है, इतने जो फॉर्मेटिंग आपने ये इसकी चेंज की है। अब मैं व्यू में जाऊँगा, स्टॉप करूँगा रिकॉर्डिंग को, स्टॉप हो गया, मैक्रो आपका सेव हो गया। आप कभी भी आ सकते हैं और यही चीज़ वापस, वापस कर सकते हैं। अब इसमें मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, देखिए अब यही सिलेक्शन जो है कॉपी कर देता हूँ मैं और नए शीट में पेस्ट कर देता हूँ। आपका डेटा ऐसा पड़ा है। आपको अब क्या करना है कि आपको, आपको ये टास्क दिया गया है कि जो आपके पास टेबल पड़ा है इसकी फॉर्मेटिंग सेम वैसी होनी चाहिए जो आपने पिछली बार किया था। तो आपने वो एज ए मैक्रो रिकॉर्ड किया है ना, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, फिर इसको सिलेक्ट करेंगे पूरे टेबल को और यहाँ पे Macros में जाके व्यू Macros पे क्लिक करेंगे और कौन सा वाला था वो, ये वाला, इस पर इसको रन करेंगे तो वही फॉर्मेटिंग आपकी वापस आ जाएगी। कोई भी चेंज जो आपने की होगी वही सेम वैसे ही आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, so this was all about macros.
तो कैसा लगा आपको View Tab? और ये था View Tab. इसके साथ ही जो हमारा excel है, excel सीरीज़ जो हमने उठा उठाई थी, नाइन्थ लेक्चर था उसका, और इसके साथ excel हमारा कंप्लीट हो गया आज, ठीक है। इसके रिलेटेड हमने बहुत सारी बातें की हैं जो आप मतलब एक्चुअल में हर टैब के बाद ही हमें एम सी क्यूज़ लानी चाहिए, लेकिन अब मैं कंबाइन एक वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे अबाउट होल excel, ठीक है, जितना भी हमने आज तक कवर किया है। तो डिफरेंट क्वेश्चंस होंगे विद ऑप्शंस, आपने वो सॉल्व करने हैं और कमेंट सेक्शन में बताना है कि कितने आपके सॉल्व ठीक हो गए, करेक्ट हो गए, ठीक है। So this was all about Excel, congratulations. इसके साथ ही हमारा excel को कोर्स जो है वो कंप्लीट हो गया। अब जो आपको पता ही है PowerPoint का भी हमारा साथ में ही चल रहा है, वो playlist भी आप चेक कीजिएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट जो है इसके साथ होगा वो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, वो हम स्टार्ट करेंगे कुछ ही दिनों में, ठीक है। So thank you for watching this video, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Stay blessed, thank you.